सभी किसान भाइयों को नमस्कार। Kisan Mitra यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आपने हमारी रीसेंट वीडियो देखी होगी जिसमें हमने फ्रूट कवर के बारे में आपको इम्पोर्टेंस समझाई थी। आज की जो हमारी एक्टिविटी है, यानी नाइट टाइम में हमारी जो एक्टिविटीज़ रहती है, आज उसके ऊपर में ही ये वीडियो है। नाइट टाइम में हम pollination की प्रोसेस किस तरह से कंप्लीट करते हैं, यह वीडियो कम्प्लीटली डेडिकेटेड रहेगा इसी के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Kisan Mitra यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि हमारी आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना करें।
आज ये कंप्लीट व्लॉग होने वाला है एक तरह से, आप ये समझ लीजिए। नाइन थर्टी हुए हैं अभी, यानी रात के साढ़े नौ बजे हैं और हम घर से खाना खा के निकल गए हैं। यहाँ मैं और मेरा भाई, छोटा भाई, हम दोनों ही नाइट टाइम में pollination की प्रोसेस कंप्लीट करते हैं। फादर मदर को हम जाने नहीं देते फील्ड में, क्योंकि नाइट टाइम है तो एज भी काफ़ी हो चुकी है। तो यहाँ हम दोनों ब्रदर निकल चुके हैं। आप देख रहे हैं कि रास्ता काफ़ी कच्चा है और थोड़ा जानवर का भी डर लगता है। सिटी से हमारा फार्म ज़्यादा दूर नहीं है, करीबन तीन किलोमीटर के आसपास में है। तो हम टाइमली निकल जाते हैं कि pollination की प्रोसेस कंप्लीट कर लें और उसके बाद में रिटर्न आ जाते हैं घर पे। ये पूरी एक्टिविटी कंप्लीट करने के लिए करीबन हमको तीन साढ़े तीन घंटे लग जाते हैं, क्योंकि नंबर ऑफ़ फ्लावर जितने ज़्यादा होंगे आपको उतना ज़्यादा समय लगने वाला है। और इसमें हम पेशेंसली एकदम काम करते हैं, कोई हड़बड़ाहट वाला काम नहीं रहता है। तो इस तरह से हम अपने फार्म पे पहुंचते हैं रात को, गेट वगैरह ओपन करते हैं। उसके बाद जो लाइट हमारी इन्वर्टर लगवा के रखा हमने अपने पूरे फार्म पे, सीसीटीवी भी हमारे फार्म पे लगा हुआ ऑलरेडी, तो पूरा हम ग्लो कर देते हैं चारों तरफ में, ताकि जो जानवर वगैरह कोई आसपास ना आए। इस तरह से आप देख रहे हैं कि नाइट में हमारी ये इस तरह से एक्टिविटी रहती है। उसके बाद जो एसेसरीज़ हम यूज़ करते हैं pollination के लिए, आप यूज़ कर सकते हैं। ये जो एसेसरीज़ हम यूज़ करते हैं ये Head Lamp है, यानी उसको सर के ऊपर में पहना जाता है और ये ग्लो करता है, काफ़ी दूर तक इसकी रोशनी जाती है। दो तीन तरह से आप इसको सेट कर सकते हैं। अगर आपको नज़दीक का देखना है तो नज़दीक में भी इसकी लाइट सेट हो जाती है और काफ़ी दूर अगर फोकस करना है तो दूर में भी। ये pollination के लिए नहीं, अगर रात में भी पानी वगैरह चढ़ा रहे हैं आप तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से इसको लगाया जाता है और एक बार चार्ज करने पे करीबन ये दस बारह घंटे आराम से निकाल देती है। हम इसको करीबन, हमारा दूसरा साल है, अभी तक ये अच्छा चल रही है। रिचार्जेबल बैटरी रहती है, नहीं आप इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू इसको चार्ज कर सकते हैं, बार बार सेल बदलने की ज़रूरत नहीं है। कॉस्ट इसकी करीबन आठ सौ से हज़ार रुपये के आसपास आती है। आप इसको मंगवाना चाहते हैं तो मंगवा सकते हैं, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और दूसरा आपको चीज़ यूज़ होने वाला है ये ब्रश, ये मेकअप ब्रश है, आप वो लोकल भी परचेज़ कर सकते हैं, ज़्यादा कॉस्टली लेने का ज़रूरत नहीं, दस पंद्रह रुपये में मिल जाता है। इसका क्या काम रहता है अभी आप देखेंगे। नाइट टाइम में इस तरह का हमारा सिनेरियो रहता है फील्ड में। आप देख रहे हैं कि लाइट गिरने के बाद में फ्लावर एकदम सफ़ेद दिखाई दे रहा है, यानी रोशनी इतनी स्प्रेड कर रहा है कि अच्छे से दिखाई भी नहीं दे रहा होगा आपको स्टिग्मा उसका।
नाइट टाइम में pollination हम इसके लिए करते हैं, या pollination की ज़रूरत क्या है, सबसे पहले तो ये सवाल रहेगा आप लोगों का कि pollination ज़रूरी है कि pollination करें। कोई ज़रूरी नहीं है, आप pollination की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं रहती। देखिए dragon fruit में दो तरह की वैरायटीज़ रहती हैं, एक सेल्फ पोलिनेटेड रहती है, यानी खुद से ही वो पोलन को ले लेती है स्टिग्मा तक और अपना जो pollination की प्रोसेस है वो कंप्लीट कर लेती है। दूसरी रहती है जो आपको क्रॉस pollination या हैंड pollination करना पड़ता है, यानी स्टिग्मा उसका पोलन से काफ़ी दूर रहता है, यानी जो मादा भाग है वो नर भाग से काफ़ी दूर रहती है, तो उससे जो उनका pollination की प्रोसेस है वो कंप्लीट नहीं हो पाती। वो काम करती हैं मधुमक्खियाँ। अगर आपके फील्ड में मधुमक्खियाँ नहीं आती हैं तो आपको हैंड pollination करना पड़ेगा, वरना आपका फ्रूट का साइज़ छोटा रह जाएगा। अगर pollination नहीं करते तो आपका फ्रूट का साइज़ छोटा हो जाता है, ड्रॉपिंग का इशू आ जाता है, फ्लावर बनने के बाद भी ड्रॉप हो जाते हैं पीले पड़ के। ये काम होता है pollination के अभाव के कारण, यानी pollination नहीं हो पाता तो। परागकण, pollination को परागकण बोला जाता है हिंदी में। परागकण का नर मादा भाग तक नहीं पहुंच पाते तो ये pollination की प्रोसेस कंप्लीट नहीं होती, जिससे आपका फ्रूट का साइज़ इम्प्रूव नहीं होता। हमारी कौन सी वैरायटी है हमारे फार्म पे, जो हमारा ये पुराना फार्म है, यहाँ पे हमने तीन वैरायटी लगाई है। एक हमारे पास एलिस रेड है जिसके बहुत कम पौधे हैं, जिसका फ्रूट साइज़ ज़्यादा इम्प्रूव नहीं हो पाता हमारे यहाँ पे। दूसरी वैरायटी वियतनामी वाइट है और तीसरी वैरायटी हमारी क्रॉस ब्रीड है जिसका काफ़ी अच्छा फ्रूट साइज़ भी गया था लास्ट ईयर, आपने देखा भी होगा। यहाँ हमने ये दो वैरायटी क्यों रखी हैं? अगर हमारी ये वैरायटी क्रॉस ब्रीड इतनी अच्छी चल रही है तो बाकी दो वैरायटी को रखने की क्या ज़रूरत है? रखने की ज़रूरत ये रहती है, हम यहाँ क्रॉस pollination करते हैं, हैंड pollination के साथ क्रॉस pollination. हैंड pollination और क्रॉस pollination में अंतर है। हैंड pollination आप उसी फ्लावर का पोलन इकट्ठा करते हैं और उसी फ्लावर के स्टिग्मा पे लगा देते हैं, ये होता है हैंड pollination. क्रॉस pollination में क्या होता है, दो अलग अलग वैरायटीज़ का पोलन आप इकट्ठा करते हैं और उसे यूज़ करते हैं एक फ्लावर के स्टिग्मा पे। इसका काफ़ी अच्छा इफेक्ट आता है, इसमें फ्रूट सेटिंग में बहुत इंप्रूवमेंट मिलती है, ये साइंटिफिकली प्रूव भी है। इसके लिए हमने ये दो वैरायटी को रखा है। हम प्रोडक्टिविटी पे ज़्यादा ध्यान नहीं देते इनकी, लेकिन हम pollination के प्रोसेस के लिए इन दो वैरायटी को रोका रखा है हमने। बहुत कम पौधे बचे हैं अभी, हमारे लगभग 90% जो पौधे हमारे फार्म पे वो क्रॉस ब्रीड वैरायटी के ही हैं। इस तरह से आप देख रहे हैं ये जो स्टिग्मा है एकदम टच होके रखा है पोलन के साथ में, लेकिन फिर भी हम क्रॉस pollination करते हैं क्योंकि हमारे पास में ज़्यादा बड़ा एरिया है नहीं है और हमारे पास इनफ समय, इतना बहुत समय रहता है कि हम ये प्रोसेस कंप्लीट कर सकें, क्योंकि हमारा पूरा फोकस रहता है अपने फार्म पे ही। क्योंकि वेट किया है छः महीने फ्लावर के लिए और अभी अगर लापरवाही करेंगे तो फिर इसका हर्जाना तो किसान को ही भुगतना होगा। तो इस तरह से हम अपना pollination की प्रोसेस रात में स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ मैं और मेरा भाई इंटरवल के हिसाब से हम काम करते हैं, पहले वो फिर मैं, इस तरह से है, आदमी थकता नहीं है और लगातार करता रहता है। अगर आपके मैन पावर की कोई इशू नहीं है तो दो तीन आदमी पोलिनेशन कर सकते हैं। अगर एक एकड़ की भी फार्मिंग है तो करीबन आधा पौना घंटा में अगर दो तीन आदमी है तो पोलिनेशन कंप्लीट कर लेंगे। ये करना चाहिए पोलिनेशन। अगर बड़ा एरिया है, अगर आप ये है कि मेरे पास पाँच छः एकड़ ज़मीन है और मैं Dragon fruit की फार्मिंग कर रहा हूँ वहाँ पे और नहीं कर पाएंगे, यानी मैन पावर का इशू है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सेल्फ पोलिनेटेड वैरायटी लगाइए, आप उसमें पोलिनेशन की ज़रूरत नहीं रहती। लेकिन हमारी सजेशन ये है कि बेस्ट रिजल्ट के लिए आप क्रॉस पोलिनेशन करें, यानी एक दो वैरायटी और लगा के रखें, एक वैरायटी के ऊपर डिपेंड ना रहें, कुछ कुछ पौधे ज़रूर लगाएं ताकि आप क्रॉस पोलिनेशन के लिए आपको पोलन मिलता रहे और आप आराम से उसकी पोलिनेशन की प्रोसेस कंप्लीट कर लें। इसमें पोलिनेशन बहुत अच्छा या बहुत अहम रोल निभाता है हमारे फ्रूट सेटिंग में भी। आपने देखोगे कि हमारे फ्रूट ग्यारह साढ़े ग्यारह सौ ग्राम के हो जाते हैं। इसमें कुछ रोल पोलिनेशन का भी है, वैरायटी तो अहम रोल निभाती है, लेकिन हम अपनी तरफ से किसी तरह की लापरवाही या चूक नहीं करना चाहते, क्योंकि छः छः महीने वेट करने के बाद में फिर इस तरह से अगर आपका फ्रूट का साइज़ थोड़ा डाउन होता है तो आप उस तरह उस चीज़ को बियर नहीं कर पाएंगे, फाइनेंशियली भी और मेंटली भी आदमी थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है कि देखिए फ्रूट का साइज़ दो सौ ढाई सौ ग्राम आ रहा है, उसके बाद में हम मेहनत तो इतनी ही कर रहे हैं, इनका साढ़े ग्यारह सौ ग्राम तक का फ्रूट जाता है और हमारा ढाई सौ तीन सौ पे ही स्टेबल हो जाता है। यहाँ वैरायटी का अहम रोल है, आप वैरायटी के बारे में जानकारी ले कम्प्लीटली, उसके बाद ही प्लांटिंग मटेरियल आप यूज़ करें और उसके बाद ही प्लांट प्लांटेशन अपना कंप्लीट करें। तीन से चार दिन के बाद जब हमारे फ्लावर सेट हो जाते हैं, यानी फ्रूट बनने लगता है, उसके बाद हम कवर बैग चढ़ा देते हैं। इसके ऊपर हमने ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई है जो रिसेंट ही पब्लिश हुई थी, आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। इसकी क्या इंपॉर्टेंस रहती है, ये फ्रूट साइज़ को काफ़ी इंप्रूव करता है। आगे जो लड़ाई होने वाली है वो क्वालिटी के ऊपर होने वाली है, ना कि आपने प्रोडक्शन कितना लिया है, नंबर ऑफ फ्रूट कितना उतारा है। क्योंकि अगर आपके फ्रूट काफ़ी रूखे सूखे हैं, देखने में अच्छे नहीं लग रहे, तो आप उसका रेट नहीं ले पाएंगे अच्छे से। बायर उसको ख़रीदने के लिए हिचकिचाएगा, आनाकानी करेगा, रेट के लिए आपसे बार्गेनिंग करेगा। अगर आपका फ्रूट शाइनिंग देगा अच्छे से, देखने में सुंदर रहेगा, फ्रेशनेस रहेगी उसके अंदर में, तो हाथों हाथ आपका फ्रूट ख़रीदा जाएगा और आपका वेट करेंगे लोग कि कब आप फ्रूट लेके आए। तो आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में।